Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो एक Pattern की बात होती है, कोई भी कंपटीशन एग्ज़ाम जो स्टार्ट होते हैं उनमें Pattern ज़रूर आता है, है ना। तो ये Pattern का जो है वो सेकंड पार्ट है, इसका फर्स्ट पार्ट जो है वो मैं इसके पहले बना चुका हूँ, तो प्ले लिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, या मैं आपको कमेंट बॉक्स में लिंक दे दूँगा, तो आप उससे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो Pattern जो है वो पुलिस में भी आता है, MP TET में भी, और जो ऑल कंपटीशन एग्ज़ाम हो उनमें भी Pattern के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। और हम स्टार्ट करते हैं Pattern के कुछ क्वेश्चन जो आपको दिमाग चलाने पे जो है मजबूर करेंगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते ही हम यहाँ से क्वेश्चंस क्या लिखा है, छः, अठारह, तीस और बयालीस, यानी कि इसमें कितने का डिफरेंस चल रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, नेक्स्ट टर्म बताना, यानी ये वाला। तो ऑप्शंस आपके ये रहेंगे, आपको वीडियो को पहले रोकना है, उसके बाद आपको आगे ट्राई करना है, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ, आप लोगों ने कर लिया होगा। देखते हैं कितने का डिफरेंस चल रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बारह का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ पे भी बारह का डिफरेंस है, फिर यहाँ पे भी बारह, यानी बारह बारह का जो है यहाँ पे डिफरेंस चल रहा है। तो बस हम बयालीस में जो है बारह को प्लस कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, चौवन, यानी यहाँ पे क्या जाएगा, चौवन, यानी फिफ्टी फोर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आगे देखते हैं हम, आगे क्या लिखा है, नौ, सत्ताईस, पैंतालीस और तिरसठ। अब इसमें कितने का डिफरेंस चल रहा है, या इसमें क्या Pattern जो है, इसमें Pattern आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो हम Pattern देख लेते हैं। तो इसमें आप लोगों ने देख लिया होगा कितने का डिफरेंस चल रहा है। तो हम देखते हैं डिफरेंस जो है, इसमें आप देख सकते हैं अठारह, ठीक है, फिर उसके बाद अठारह और फिर अठारह, यानी अठारह का डिफरेंस जो है वो इसमें आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो बस हम तिरसठ में क्या है, अठारह को जोड़ देंगे तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो कितना होगा, तीन में आठ जोड़ा हो ग्यारह और एक ये यानी इक्यासी। तो इक्यासी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, है ना। यानी इक्यासी का Pattern जो है वो यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये इक्यासी। आगे देखते हैं यहाँ पे, अब यहाँ पे Pattern कितने का चल रहा है, ठीक है। तो आप लोग पहले वीडियो को रोकें, फिर उसके बाद आप सॉल्व करें। अच्छा लग रहा हो Pattern तो आप लाइक वीडियो को ज़रूर कर सकते हैं, फ्रेंड्स के साथ भी अपना आप इसको शेयर कर सकते हैं। तो Pattern आप देखें, Pattern चल कौन सा रहा है, Pattern यहाँ पे हम देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा एक से तीन हुआ, तीन से बारह हुआ, ठीक है। यानी Pattern अगर हम देखें तो आप देखें तो एक गुणित एक आपको मतलब एक में तीन का गुणा होगा, तीन एक तीन आएगा, फिर तीन चौके मतलब बारह होगा और बारह तिया छत्तीस होगा। यानी पहले तीन का गुणा किया, यानी पहले तिगुना हुआ फिर चार गुना हुआ, यानी इसमें जो हमने एक में तीन का गुणा किया तो तीन आया, फिर उसके बाद तीन में हमने चार का गुणा किया तो ये बारह आया, फिर हम बारह में फिर तीन का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, तो ये छत्तीस आएगा। फिर इस छत्तीस में हम गुणा करेंगे कितने का, चार का, तो कितना आएगा, तो ये चवालीस आएगा। यानी Pattern क्या चल रहा है आपको दिखाई दे रहा होगा, तीन फिर चार फिर तीन फिर चार, यानी पहले तीन का गुणा फिर चार का गुणा। अब चार का गुणा हमारा हो चुका है, यानी अब हम एक सौ चवालीस में जो है वो गुणा करेंगे तीन का, ठीक है। एक सौ चवालीस में तीन का गुणा करेंगे, तीन चौके बारह, तीन चौके बारह और एक तेरह, तीन एकम हाँ से ले एक, तीन एकम तीन और एक चार, यानी चार सौ बत्तीस। तो बस चार सौ बत्तीस आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा होगा, तो चार सौ बत्तीस जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम नेक्स्ट पे। ये यहाँ, यहाँ पे किसका, यहाँ पे क्या Pattern चल रहा होगा, ठीक है। तो आपको Pattern पहले चेक कर लेना है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पे Pattern जो है वो कौन सा Pattern लग रहा है। तो बस अगर आपको कोई भी Pattern देखना है कि इसमें Pattern क्या है, आगे क्या आएगा, तो आपको क्या कर लेना है, सबका डिफरेंस ले लेना है ना, उससे आपको Pattern बिल्कुल भी क्लियर हो जाएगा। तो एक सौ नब्बे में से अगर हम पैंसठ को माइनस करें, है ना, एक सौ नब्बे में से अगर हम एक सौ पैंसठ को माइनस करें तो दस में से पाँच जाएगा तो पाँच बचेगा, यहाँ आठ बचा, आठ में से छः जाएगा यानी दो, तो यहाँ पच्चीस, यानी इन दोनों में तो जो है पच्चीस का डिफरेंस चल रहा है। फिर इसको हम माइनस देख लेते हैं, एक सौ पैंसठ में से एक सौ चालीस को हम माइनस कर लेते हैं तो यहाँ बचेगा पाँच, यहाँ छः में से चार गया तो दो बचा, यानी यहाँ भी पच्चीस, यानी इन दोनों में तो हमने देख लिया कि पच्चीस पच्चीस का डिफरेंस चल रहा है, ठीक है। तो आगे और देख लेते हैं हम इसमें डिफरेंस कितने का चल रहा है, एक सौ चालीस और माइनस एक सौ पंद्रह, तो दस में से पाँच गया तो पाँच बचा, और यहाँ तीन में से एक गया तो दो बचा, यानी इसमें भी पच्चीस, यानी इनमें अभी तक हम देखते आ रहे हैं कि इन सब में जो है पच्चीस का डिफरेंस दिखाई दे रहा है, यानी नब्बे में से भी हमें क्या कर देना है, पच्चीस को माइनस कर देना है, ठीक है। दस में से पाँच गया पाँच, यहाँ बचा आठ, आठ में से दो गया छः, यानी पैंसठ। तो बस इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, पैंसठ, जो आपको ऑप्शन नंबर बी में दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब देखते हैं हम आगे नेक्स्ट, ये लिखा है, ठीक है। यहाँ आप देख लेते हैं क्या है, यहाँ पे पंद्रह से हो रहा है पच्चीस, पच्चीस से जा रहा है पैंतालीस, पैंतालीस से पचासी और पचासी से फिर जा रहा है एक सौ पैंसठ, ठीक है। तो आप लोगों को, आप लोगों को पहले ये सॉल्व कर लेना है, ठीक है। तो आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। अब हम देखते हैं इसमें कि डिफरेंस चल क्या रहा है, ठीक है। तो आप देखते हैं यहाँ पंद्रह से जा रहा है पचहत्तर, ठीक है, यानी कि पंद्रह में अगर हम बीस को जोड़ें, है ना, तो कितना हो जाएगा, सॉरी पंद्रह से पच्चीस जा रहा है, यानी बीस में हम अगर पंद्रह में दस जोड़ें, है ना, पंद्रह में अगर हम दस को जोड़ें तो पच्चीस हो जाएगा, है ना, यानी कि यहाँ पे दस का डिफरेंस चल रहा है, ठीक है। अब अगर हम पच्चीस में कितना जोड़ें कि पैंतालीस हो जाए, तो पच्चीस में हमें बीस जोड़ना पड़ेगा तो पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। अब पैंतालीस में हम कितना जोड़ें, कि पचासी हो जाए। तो पैंतालीस में आप देखें हम चालीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा कितना, पचासी, ठीक है, मतलब ये भी हो गया। अब हम कितना जोड़ें, ठीक है, अब पचासी से एक सौ पैंसठ पे हमें पहुंचना है तो इसमें कितना जोड़ें, तो अभी हमने इसमें चालीस जोड़ा था, ठीक है। तो अब अगर हम इस पचासी में अस्सी जोड़ दें तो कितना होगा, ये पाँच का पाँच हो जाएगा, आठ में आठ जोड़ेंगे सोलह, यानी कि एक सौ पैंसठ हो जाएगा। तो अब हमें कितना जोड़ना पड़ेगा, तो आपने देखा कि यहाँ पे जोड़ा था हमने दस, यहाँ पे जोड़ा था बीस और यहाँ पे जोड़ा था चालीस और यहाँ पे जोड़ा अस्सी, यानी कि दोगुना करते गए हम। तो अब अस्सी का दोगुना कितना होगा, एक सौ साठ, यानी अब हमें इसमें कितना ऐड करना पड़ेगा, एक सौ साठ। Pattern क्या चल रहा है, आप लोगों ने अभी देखा Pattern चल रहा है, यहाँ पे जोड़ा दस, यहाँ पे जोड़ा बीस, है ना, और यहाँ पे जोड़ा चालीस और यहाँ पे जोड़ा अस्सी, है ना। तो बस लास्ट में हमें क्या जोड़ना पड़ेगा, देखो दुगना हो रहा है, दस का बीस दुगना होगा, आगे जोड़ना पड़ेगा हमें सीधा एक सौ साठ। तो बस इसमें हम एक सौ साठ को जोड़ लेते हैं तो नेक्स्ट जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा छः और छः बारह और एक तीन, यानी तीन सौ पच्चीस। तो ऑप्शन नंबर बी में आपको तीन सौ पच्चीस दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे आपको ये सेकंड लास्ट रहेगा, इसके बाद लास्ट रहेगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं, आगे आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है नौ, ठीक है, और यहाँ है तीस, फिर यहाँ तिरानवे, फिर यहाँ दो सौ बयासी। तो आप सोचिए कि इसमें Pattern क्या आएगा, ठीक है। तो हम देख लेते हैं, डिफरेंस तो हमारा काम करेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे सात है, यहाँ पे बहुत तो मतलब यानी इक्कीस हो जाएगा और यहाँ पे डिफरेंस तैंतीस हो जाएगा, है ना। और तो मतलब ये अलग चल रहा है डिफरेंस। और कोई Pattern क्या चलेगा, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि दो का क्यूब अगर हम करेंगे, यानी दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, दो का क्यूब करेंगे तो आठ और एक जोड़ेंगे कितना होगा, नौ, यहाँ हो जाएगा। और नौ का क्यूब हम करेंगे, नौ का क्यूब कितना होता है, सत्ताईस, सत्ताईस में हम तीन जोड़ेंगे तो कितना होगा, तीस हो जाएगा, ठीक है, ऐसा तो हो सकता है। चार का क्यूब करेंगे तो चौंसठ होता है, यानी ये नहीं हो रहा। तो अब क्या होगा, तो अब तिगुना करते जाएंगे हम। देखो दो तीन छः प्लस तीन नौ होता है, नौ तीन सत्ताईस प्लस तीन सत तीस होगा, और सत और तीस का तीन में गुणा करेंगे तो कितना होगा, नब्बे होगा। नब्बे में हम प्लस तीन करेंगे तो तिरानवे हो जाएगा। यानी क्या हो रहा है, तिगुना करना है और उसमें तीन हमें जोड़ना है। तो तिरानवे में अब हम तीन करके देख लेते हैं तिगुना, तो तीन तर का नौ और तीन नाम सत्ताईस, इसमें तीन जोड़ेंगे तो कितना होगा, बयासी, दो सौ बयासी। यानी तीन का गुणा करना है और तीन हमें जोड़ना है। तो बस दो सौ बयासी में जो है आप तीन का गुणा कर दीजिए तो कितना आएगा, तीन दूनी छः, तीन आठ चौबीस और हासिल दो, तीन दूनी छः और दो आठ, आठ सौ छियालीस, उसमें तीन जोड़ेंगे तो कितना होगा, आठ सौ उनचास। तो बस यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, आठ सौ उनचास। आगे देखते हैं हम, लास्ट ये रहेगा हमारा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर सकते हैं, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो बस स्टार्ट करते हैं हम लास्ट क्वेश्चन। इसमें क्या Pattern चल रहा है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें Pattern आपको क्या समझ में आ रहा होगा। तो इसमें देखते हैं आठ का अगर हम दो का क्यूब करें, है ना, तीन का क्यूब करें, तो इसमें Pattern क्या चल रहा है आप लोग पहले देख लीजिए, आप अपना दिमाग यूज़ कीजिए क्या हो सकता है का इसका Pattern. तो हम देखते हैं Pattern, आप लोग यहाँ देखें क्या होगा कि अगर हम आठ का एक में गुणा करें, आठ एक आठ होता है, उसमें अगर हम प्लस तीन करें तो आठ में तीन प्लस करेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए ग्यारह एकम ग्यारह, यानी ग्यारह में अगर हम ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, ग्यारह में अगर हम पाँच जोड़ें तो सोलह हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा देख लेते हैं सोलह एकम सोलह, यानी सोलह में अगर हम सात जोड़ें तो क्या होगा, तेईस हो जाएगा। दूसरा देख लेते हैं बत्तीस, तो बत्तीस एकम बत्तीस, बत्तीस में अगर सोलह एकम सोलह सात, हाँ बत्तीस में तो Pattern क्या चल रहा है, यानी कि उसमें एक का गुणा हो रहा है और अभाज्य संख्या यानी कि तीन विषम संख्या, फिर एक का गुणा, फिर पाँच जोड़ा, फिर एक का गुणा सात जोड़ा, यानी अब हमें क्या करना पड़ेगा, बत्तीस में गुणा करना पड़ेगा एक का, तो आएगा बत्तीस। अब यहाँ पे हमने क्या जोड़ा था, नौ जो नौ जोड़ा था, तो अब इसमें क्या जोड़ना पड़ेगा, ग्यारह, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, दो और एक तीन और ये चार यानी तैंतालीस, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तैंतालीस। तो ये इसमें जो है Pattern चल रहा था, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक ज़रूर करें, और अगर चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करें इस वीडियो को, और इसका फर्स्ट पार्ट बिल्कुल देखना ना भूलें। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।